अज़ अपर प्रेंड्स रेफ़ेशन में आपका स्वागत है आज हम एम्परोडरी फुट लगाकर फ्री मोशन एम्परोडरी करना बताएंगे इस foot को Doanning foot भी कहते हैं और Embrodery foot भी कहते हैं यह foot मशीन के साथ नहीं हाता है अलग से खरीदना पड़ता है और मार्केट के लाव ओनलाइन भी खरीज सकते हैं किसी भी जिग जिग शिलाई मशीन में यह foot लगा कर Embrodery कर सकते हैं जदि आपके पास foot नहीं है लिंक पर जाकर आप ये वीडियो देख सकते हैं हमारे बहुत सारे सब्सक्राइबर की डिमांड थी कि फ्री मोशन एंब्रोडरी का वीडियो बनाईए इसलिए हमने ये वीडियो बनाया है अब हम एंब्रोडरी के लिए मशीन की सेटिंग करेंगे ये स्टिच लेंद डायल है इसको हम किसी भी पोजिशन में रख सकते हैं लेकिन हम एक से दो के बीच में रख रहे हैं पेटर्न सलेक्टे डायल को हम सी पर रखेंगे इसे हम जिग जेक स्टिच भी कहते हैं त्रेट टेंसेंट डायल कोम दो से छे के बीच में रख सकते हैं, हम चार पर रख रख रहे हैं अब मैं आपको यह फुट लगाना बताते हूं फुट लगा लिया हमने यह देखिए डार्निंग फुट का लिवर जो है वो नीडल क्लेम स्क्रू के पीछे रहेगा इस डार्निंग रिंग की वज़े से एंब्रोडरी आसानी से होती है खपड़ों को सुई के साथ ज्यादा उपर आने से रोकती है इसलिए एंब्रोडरी अच्छी होती है अब भी मशीन में के जो टीथ है वो उपर उठे हुए है जैसे हम फीट डोग को ड्रोप करेंगे यह नीचे चले जाएंगे यह फीट डोग लिवर है इस फीट डोग लिवर को दबाकर राइट साइड में ले जाए छोड़ देंगे यह देखें यह देखें टीथ अंदर चले गएं मसीन चलाने पर भी टीथ उपर नहीं आएंगे मैं आपको मसीन चलाकर बताते हूं यह टीथ नीचे रहने से कपड़े को हम किसी भी डारेक्शन में चला सकते हैं इसी लिए ही से हम फ्री मोशन एंब्रोडरी कहते हैं यह हमने एक कपड़ा लिया और बेक साइड में हमने यह फ्यूज पेपर चिपका दिया यह देखें और इस पर हमने पसंद की एक ड्रोइंग बना दिये आप बीना पेपर के भी कपड़े पर ड्रोइंग बना कर एंब्रोडरी कर सकते हो लेकिन फ्यूज पेपर लगाने से एंब्रोडरी अच्छी बनती हैं फिनिसिंग से बनती है इस रिंग को हम कपड़े की तरफ रखेंगे और यह जो बड़ी फ्रेम हैं उसको नीचे रखेंगे हमने एंब्रोड्री के लिए सिल्क थ्रेड लिया है नॉर्मल धागे से भी एंब्रोड्री की जा सकती है लेकिन इससे एंब्रोड्री में अच्छी से शाइनिंग रहती है यह अच्छी लगती है हुआ है झाल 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 यह देखें हमने एंब्रोडरी कर लिये फ्रेंड्स आप मेरे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें गंटी के बटन को जरूर दबाएं झाल